नमस्कार, Prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। कांग्रेस के जी 23 समूह के नेताओं की ओर से पार्टी के भीतर संवाद की मांग किए जाने और हाल ही के महीनों में कई नेताओं के पार्टी छोड़ने की पृष्ठभूमि में आज कांग्रेस कार्य समिति की बैठक होगी, जिसमें पार्टी अध्यक्ष समेत संगठनात्मक चुनावों पर कोई न कोई निर्णय होने की संभावना है। सूत्रों का कहना है कि इस बैठक में पाँच राज्यों में कुछ महीनों बाद होने वाले विधानसभा चुनाव, मौजूदा राजनीतिक हालात के साथ ही लखीमपुर खीरी की घटना, किसान आंदोलन, बेरोजगारी, महँगाई और आर्थिक स्थिति पर चर्चा हो सकती है और कुछ प्रस्ताव भी पारित किए जा सकते हैं। पिछले कुछ दिनों कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं गुलाम नबी आजाद और कपिल सिब्बल ने सीडब्ल्यूसी की बैठक बुलाने की मांग की थी। आजाद ने सोनिया गांधी को पत्र लिखकर आग्रह किया था कि पार्टी से जुड़े मामलों पर चर्चा के लिए कांग्रेस कार्य समिति की तत्काल बैठक बुलाई जाए। तो कई अहम मुद्दों पर चर्चा हो सकती है, चुनावी माहौल है और इसी को देखते हुए कांग्रेस ने बैठक बुलाई है, वो भी जी 23 समूह की बैठक बुलाई है। जी 23 समूह की इसलिए भी खास है क्योंकि पहले काफी विवाद में रहा था। कांग्रेस को ठीक करने के लिए, स्थिर बनाने के लिए जिस तरह से कदम उठा रहा था जी 23, तो कांग्रेस को आगे बढ़ाने की कोशिश में लगा हुआ था। हालाँकि अंदरूनी विवाद भी देखने को मिले जी 23 और वरिष्ठ कांग्रेस के नेताओं के बीच। हालाँकि अब कांग्रेस की जी 23 समूह नेताओं की ओर से पार्टी के भीतर संवाद की मांग किए जाने और हाल ही के महीनों में कई नेताओं के पार्टी छोड़ने की पृष्ठभूमि में आज कांग्रेस कार्य समिति की बैठक होगी। आपको बता दें कि इससे पहले भी जी 23 कई बार बैठकों का आह्वान कर चुका है, बैठकों के लिए और कांग्रेस में सुधार की मांग कर चुका है, साथ ही स्थिर नेतृत्व की मांग भी कर चुका है। जिस तरह से कई बार राष्ट्रीय अध्यक्ष को बदला गया या फिर जो है कई उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं कांग्रेस के अंदर, तो इसको लेकर जी 23 काफी नाराज रहा है और कांग्रेस को एक बार फिर सशक्त बनाने के लिए प्रयास करता हुआ दिखा है जी 23। विवाद भी काफी रहे, लेकिन अब एक बार फिर चुनावी माहौल को देखते हुए कांग्रेस जी 23 की बैठक बुलाई गई है। वहीं कई महीनों में नेताओं के पार्टी छोड़ने की पृष्ठभूमि में आज कांग्रेस कार्य समिति की बैठक होगी, जिसमें पार्टी अध्यक्ष समेत संगठनात्मक चुनावों पर कोई ना कोई निर्णय होने की संभावना है। साथ ही सूत्रों का कहना है कि इस बैठक में पाँच राज्यों में कुछ महीने बाद होने वाले विधानसभा चुनावों, मौजूदा राजनीतिक हालातों के साथ ही लखीमपुर खीरी की घटना, किसान आंदोलन, बेरोजगारी, महँगाई और आर्थिक स्थिति पर चर्चा हो सकती है, क्योंकि यही वो मुद्दे हैं जिसको लेकर सत्ता पर लगातार निशाना साधा जा रहा है विपक्ष द्वारा और विपक्ष मुख्यतः इन्हीं मुद्दों को उठा रहा है, वो चाहे बेरोजगारी हो, महँगाई हो, लखीमपुर खीरी घटना जो इस वक्त सबसे ज्यादा चर्चित है, किसान आंदोलन एक साल से जो चल रहा है, इन सभी मुद्दों पर आज चर्चा हो सकती है। साथ ही सरकार को घेरने की रणनीति बनाई जा सकती है और कुछ प्रस्ताव भी पारित किए जा सकते हैं। पिछले दिनों कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद और कपिल सिब्बल ने सीडब्ल्यूसी की बैठक बुलाने की मांग भी की थी। आजाद ने सोनिया गांधी को पत्र लिखकर आग्रह किया था कि पार्टी से जुड़े मामलों पर चर्चा के लिए कांग्रेस कार्य समिति की तत्काल बैठक बुलाई जाए। उत्तर प्रदेश में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं। इससे पहले भी सभी राजनीतिक दलों ने पार्टी का विस्तार करना शुरू कर दिया है। इसके तहत नेताओं को तमाम तरह की जिम्मेदारियां दी जा रही हैं। इसी क्रम में कांग्रेस ने भी उत्तर प्रदेश में अपना विस्तार किया है। इसके तहत पार्टी ने एक अध्यक्ष के अलावा तीन उपाध्यक्ष और तेरह महासचिव बनाए हैं। इसके अलावा पार्टी ने कई कमेटियों का भी गठन किया है। कांग्रेस उत्तर प्रदेश में पैर पसारने की कोशिश में जुटी है। यही वजह है कि पार्टी आगामी विधानसभा चुनाव में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। कांग्रेस ने प्रदेश अध्यक्ष के अलावा तीन अध्यक्ष, तेरह महासचिव और इकतीस नए सचिव बनाए हैं। इसके अलावा चुनाव अभियान कमेटी, चुनावी रणनीति और प्लानिंग कमेटी, इलेक्शन समन्वय कमेटी का भी ऐलान किया है। तो कांग्रेस पूरी तरह से तैयारी में है कि जिस तरह से 2022 के विधानसभा चुनाव होने हैं उसमें अपनी पकड़ मजबूत बनाई जाए, उत्तर प्रदेश में अपने पैर पसारे जाए, साथ ही जितनी भी राज्यों में चुनाव है उन सभी पे ध्यान देने में जुटी हुई है कांग्रेस। उत्तर प्रदेश में अगले साल विधानसभा चुनाव होने, उत्तर प्रदेश एक सबसे बड़ा प्रदेश है जहां के चुनाव काफी अहम माने जाते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि उत्तर प्रदेश से दिल्ली के रास्ते खोलते हैं। तो उत्तर प्रदेश की जनता के बीच अपनी पकड़ बनाने के लिए, वोटरों को लुभाने के लिए कांग्रेस कोई भी मौका नहीं छोड़ रही है। इससे पहले सभी राजनीतिक दलों ने पार्टी का विस्तार करना शुरू कर दिया है। अब इसके तहत नेताओं को तमाम तरह की जिम्मेदारियां दी जा रही हैं और इसी क्रम में कांग्रेस ने भी उत्तर प्रदेश में अपना विस्तार किया है। इसके तहत पार्टी ने एक अध्यक्ष के अलावा तीन उपाध्यक्ष और तेरह महासचिव बनाए हैं और इसके अलावा पार्टी ने कई कमेटियों का गठन भी किया है। वहीं कांग्रेस उत्तर प्रदेश में पैर पसारने की कोशिश में जुटी है। यही वजह है कि पार्टी आगामी विधानसभा चुनाव में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। कांग्रेस ने प्रदेश अध्यक्ष के अलावा तीन उपाध्यक्ष, तेरह महासचिव और इकतीस नए सचिव बनाए हैं। इसके अलावा चुनाव अभियान कमेटी, चुनावी रणनीति, प्लानिंग कमेटी, इलेक्शन समन्वय कमेटी का भी ऐलान किया है। तो इन सभी चीजों का ऐलान उत्तर प्रदेश में अपनी पकड़ को मजबूत करने के लिए भी किया जा रहा है।
Bangladesh में प्रधानमंत्री शेख हसीना की चेतावनी के बाद भी मंदिरों में तोड़फोड़ और हिंदुओं पर हमले के मामले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। Bangladesh के नोखा नोआखाली ने भीड़ में इस्कॉन मंदिर पर हमला कर दिया और जमकर तोड़फोड़ की। इतना ही नहीं, मंदिर में मौजूदा श्रद्धालुओं के साथ भी मारपीट की गई। इस्कॉन की ओर से ट्वीट कर हमले की जानकारी दी गई। इस्कॉन ने हमले की तस्वीरें भी जारी की हैं। इस्कॉन ने ट्वीट कर कहा, Bangladesh के नोआखाली में आज इस्कॉन मंदिर और श्रद्धालुओं पर भीड़ ने हिंसक हमला कर मंदिर में काफी नुकसान पहुंचाया है और कई श्रद्धालुओं की हालत गंभीर बनी हुई है। हम Bangladesh सरकार से हिंदुओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने और दोषियों को न्याय के दायरे में लाने की मांग करते हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि बर्बरता के साथ मंदिर में तोड़फोड़ करी गई है, श्रद्धालुओं के साथ मारपीट करी गई है। ये तस्वीर इस्कॉन मंदिर की है Bangladesh के, जहां से ट्वीट के माध्यम से ये सभी तस्वीरों को वायरल किया गया है और Bangladesh की सरकार से हिंदुओं की सुरक्षा की मांग की गई है। ये पहली बार नहीं है जब इस तरह की कोई घटना हुई है। बीते कुछ दिनों से लगातार ऐसी ही घटनाएं सामने आ रही हैं। मंदिरों में तोड़फोड़ की जा रही है, श्रद्धालुओं के साथ बदसलूकी की जा रही है। वहीं अब ये मारपीट का मामला भी सामने आया है। तो Bangladesh में अब इस्कॉन मंदिर पर हमला हुआ है। भीड़ ने श्रद्धालुओं के साथ भी मारपीट की है। कई श्रद्धालु गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, जिनका अस्पताल में भर्ती करा के इलाज करवाया जा रहा है। तस्वीरें देख सकते हैं किस तरह से सब कुछ नष्ट कर दिया गया है, तहस नहस कर दिया गया है। तो बुरी तरह की तस्वीरें सामने आई हैं और ट्वीट के माध्यम से हिंदुओं की सुरक्षा के लिए मांग करी गई है। Navjot Singh Sidhhu के पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफे के बाद पार्टी में जो सियासी तूफान आया था वो अब शांत होता दिख रहा है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात के बाद सिद्धू ने कहा कि मेरे जितने भी कंसर्न थे मैंने राहुल जी के साथ शेयर किए हैं, वो शॉर्ट आउट हो गए हैं। पंजाब कांग्रेस में मचा अंदरूनी विवाद कहीं पार्टी को विधानसभा चुनाव में बड़ा डेंट ना दे दे, इसलिए राहुल गांधी अपने आवास पर खुद सिद्धू से मिलने लंबी मुलाकात के बाद आखिर में सिद्धू जब लौटे तो कह के निकल गए कि सब कुछ सुलझ गया है। वहीं सिद्धू के बयान से लगा कि सिद्धू मान गए हैं, क्योंकि राहुल गांधी से मुलाकात के बाद उन्हें ठोस आश्वासन मिला है, तभी वो सब कुछ सॉर्ट आउट होने की बात कह रहे हैं।
पेट्रोल-डीजल की कीमतों में भारी इजाफा हुआ है। सरकारी तेल कंपनियों ने आज शनिवार को लगातार आम आदमी को झटका दिया है। आज पेट्रोल-डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी की गई है। पेट्रोल और डीजल के दाम में आज पैंतीस पैंतीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई है, जिसके बाद राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में पेट्रोल प्रति लीटर एक सौ पांच रुपए चौदह पैसे हो गया है, तो वहीं डीजल तिरानवे रुपए सत्तासी पैसे प्रति लीटर हो गया है। इसके अलावा मुंबई में आज पेट्रोल चौंतीस पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ है। वहीं डीजल के दाम में सैंतीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी हुई है। तो वहीं पेट्रोल और डीजल की कीमतें इस महीने भी लगातार हर रोज बढ़ रही हैं। अक्टूबर महीने के शुरुआती 10 दिनों में ही पेट्रोल के दाम में दो दशमलव आठ शून्य रुपए का इजाफा हुआ है, तो वहीं डीजल के दाम में भी तीन रुपए तीस पैसे की बढ़ोतरी की गई है। तो बिना रुके पेट्रोल और डीजल के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। आम आदमी को एक बार फिर आज झटका लगा है। आज सुबह ही ये नए आंकड़े सामने आए हैं जब पेट्रोल और डीजल के दाम एक बार फिर बढ़ा दिए गए हैं और आम आदमी पर इसकी मार पड़ रही है। तो आज फिर पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़े हैं। आम आदमी को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पेट्रोल-डीजल के हर रोज बढ़ते दामों से ये देखा जा रहा है कि अक्टूबर में अभी तक यानी कि 10 दिनों में लगातार हर दिन दाम बढ़ ही रहे हैं। जहां सिर्फ अक्टूबर में दो रुपए अस्सी पैसे का बढ़ोतरी की गई है, तो वहीं डीजल के दाम में तीन रुपए तीस पैसे की बढ़ोतरी की गई है। तो अभी तक तीस, पैंतीस, पच्चीस पैसे कर करके लगातार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाए जा रहे हैं और आज एक बार फिर पेट्रोल और डीजल दोनों के ही दाम में बढ़ोतरी कर दी गई है। जिसके बाद राजधानी दिल्ली की बात करें तो पेट्रोल एक सौ पांच रुपए चौदह पैसे प्रति लीटर हो गया है और डीजल तिरानवे रुपए सत्तासी पैसे प्रति लीटर हो गया है। पैंतीस पैंतीस पैसे की बढ़ोतरी की गई है पेट्रोल और डीजल दोनों के ही रेट में। अगर बात करें मुंबई की तो आज पेट्रोल चौंतीस पैसे प्रति लीटर महंगा हुआ है मुंबई में और डीजल के दाम सैंतीस पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। पेट्रोल और डीजल की कीमतें इस महीने भी लगातार हर रोज बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। अक्टूबर के महीने में शुरुआती 10 दिनों में ही पेट्रोल दो रुपए अस्सी पैसे महंगा हुआ था, वहीं डीजल तीन रुपए तीस पैसे महंगा हुआ। झांसी में मनौती पूरी होने पर जवारे विसर्जन के लिए आ रहे श्रद्धालुओं से भरी एक ट्रैक्टर ट्रॉली हादसे का शिकार हो गई। चिरगांव थाना क्षेत्र स्थित चिरौना के पास भैंस सामने आने से खंदक में भरे पानी में ट्रैक्टर ट्रॉली पलट गई। इस दुर्घटना में पानी में डूबने और ट्रॉली के नीचे दबने से एक ही परिवार के 11 लोगों की मौत हो गई, जबकि 6 लोग घायल हो गए हैं। मरने वालों में 7 महिलाएं और 4 बच्चे शामिल हैं।
तो ये भीषण सड़क हादसा हुआ है। आपको बता दें कि ये दर्दनाक हादसा है क्योंकि एक ही परिवार के 11 लोगों की मौत हो गई है, जिसमें सात महिलाएँ और चार बच्चे शामिल हैं। तो ट्रॉली के पलटने से और पानी में डूबने की वजह से ही मौत हुई है। आपको बता दें कि झांसी से ये खबर सामने आई है, जहाँ मनौती पूरी होने पर जवारे विसर्जन के लिए जा रहे श्रद्धालुओं से भरी एक ट्रैक्टर ट्रॉली हादसे का शिकार हो गई है। चिरगांव थाना क्षेत्र स्थित छिरौना के पास का ये मामला है, जहाँ भैंस सामने आने से खंदक में भरे पानी में ट्रैक्टर ट्रॉली पलट गई और इस दुर्घटना में पानी में डूबने और ट्रॉली के नीचे दबने की वजह से, यानी कि डूबने से भी कुछ लोगों की मौत हुई है तो कुछ लोग ट्रॉली के नीचे दब गए हैं, जिसकी वजह से एक ही परिवार के 11 लोगों की मौत हो गई है। छह लोग घायल बताए जा रहे हैं, उनका इलाज अस्पताल में चल रहा है। वहीं मरने वालों में सात महिलाएँ और चार बच्चे बताए जा रहे हैं। चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल के चौदहवें सीजन का खिताब जीत लिया है। उसने फाइनल में कोलकाता नाइट राइडर्स को 27 रनों से मात दी है। इसके साथ ही महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में सीएसके ने चौथी बार खिताब कब्जा कर लिया है। धोनी ने कहा कि पिछले साल प्लेऑफ में जगह बनाने से चूकने के बाद उनके लिए अच्छी वापसी करना महत्वपूर्ण था और उन्हें खुशी है कि उनकी टीम इसमें सफल रही है और चैंपियन बनी है। तो एक बार फिर ये खिताब धोनी की टीम के नाम रहा और काफी उत्साह देखने को मिला जब ये मैच जीत गई टीम। तो चेन्नई ने चौथी बार आईपीएल का खिताब अपने नाम किया है और धोनी की टीम के नाम से भी जानी जाती है चेन्नई, क्योंकि शानदार प्रदर्शन देखने को मिला है और चार बार आईपीएल में अपना नाम जमाने वाली और अपना खिताब जीतने वाली ये टीम एक बार फिर से जीत गई है और काफी उत्साह भी देखने को मिला। खबरों में फिलहाल इतना ही, आप बने रहिए Prime tv के साथ।